शिवाय नमस्तुभ्यम। वैशाख महीने की एकादशी है जो कि अपने आप में अद्भुत है। आप सभी को हरिहर का स्मरण करते हुए यह सुंदर और सरल उपाय करना है ताकि जीवन में दुख दरिद्रता का अंत हो और परिवार में खुशियां बनी रहे। गुरुजी कहते हैं इस उपाय से परिवार में खुशियां आती है और दुख दरिद्रता का घर परिवार से पूर्ण रूप से नाश होता है और जीवन में हर सुख स्वतः ही प्राप्त हो जाता है। कब कैसे करें, किस ऊपर स्वरूप में उपाय करें, ध्यान से सुनिए और वीडियो के अंत तक बनी रहिएगा। उपाय करने के लिए आप सभी को आवश्यक रूप से एक कलावे की आवश्यकता होगी। पीले रंग का जो या लाल रंग का जो कलावा होता है, जिस भी स्वरूप में आपके घर पर हो वही कलावा आपको पूजा के लिए अपनी थाली में रख लेना होगा। साथ ही एक चुटकी हल्दी भी आपको पूजा के लिए कटोरी में रखकर अपनी पूजा थाली में रखना है। जल का लोटा रखना है और आप सभी को दो दीपक जो है पूजा की थाली में रख लेने हैं। एक हरि के नाम का है और एक हर का नाम का है, अर्थात हर मेरे महादेव को संबोधित किया जाता है, हरि मेरे श्रीहरि को ध्यान में रखते हुए उनके स्पष्ट स्वरूप में कहा जाता है। तो हरिहर का स्मरण करते हुए दो गोल बत्ती के घी के दीपक पूजा की थाली में आपको रख लेने हैं। पिछली कथाओं में गुरुजी ने कई सर्वश्रेष्ठ उपाय बताए हैं, उसमें से यह श्रेष्ठ उपाय है जो कि अपने आप में अद्भुत है। तो हरिहर का स्मरण करते हुए आप सभी को विशेष तौर पर इसे ले जाकर या तो आंवला वृक्ष के पास चले जाना है या केले वृक्ष के पास भी जा सकते हैं। अगर घर के आसपास आंवले का पेड़ है तो वहाँ चले जाएं, नहीं तो केले का पेड़ है तो वहाँ पर आपको चले जाना चाहिए। थाली आप सभी को सुंदर भाव सच्चे मन से तैयार कर लेनी है, जिसमें आपको जैसा मैंने शुरू में ही बताया घर से जल का ठंडा लोटा आपको ले जाना है और दीपक रखकर ले जाने हैं गोल बत्ती के घी के साथ के साथ आपको कलावा लेकर जाना है और हल्दी इत्यादि लेकर जो आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य है वह सभी लेकर चले जाएं। गुरु जी कहते हैं पूर्वाभिमुख होकर हरिहर का स्मरण करते हुए आप सभी को सबसे पहले जो आप हल्दी लेकर गए हैं ना, उसका स्वास्तिक आप सभी को आवश्यक रूप से श्रीहरि का ध्यान करते हुए, महादेव का स्मरण करते हुए, देवी लक्ष्मी का स्मरण करते हुए जो आपने हल्दी का स्वास्तिक बनाया है जो केले वृक्ष या आंवला वृक्ष के नीचे, उसके ऊपर सबसे पहले आपको दो दीपक रख देने हैं। चाहे तो दो स्वास्तिक बना लें, उनके ऊपर दोनों के ऊपर दो आप दीपक रख लें, नहीं तो एक आप दीपक सबसे पहले जला लें, एक अंत में जलाएं, इच्छा आपकी है। इसके बाद आप सभी को विशेष तौर पर जो जल का लोटा है उसमें एक चुटकी हल्दी डालकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय और साथ के साथ हरिहर का स्मरण करते हुए आंवला और केले वृक्ष की जड़ में जिस भी स्थान में से आप गए हैं एक स्थान पर आपको समर्पित कर देना है। पूर्वाभिमुख होना है उपाय को करते हुए, इस बात का ध्यान रखें। उसके बाद आप सभी को आवश्यक रूप से जो आपने दीपक लिया है उसकी जो है विशेष तौर पर अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य कहते हुए केले वृक्ष की आरती कर दे या आंवला वृक्ष की आरती करते हैं। इसके बाद जो कलावा आप लेकर गए हैं ना, जिसकी हम बात कर रहे थे, गुरुजी ने पहले ही कहा है कलावा आंवले के वृक्ष में बांधने से कार्य में उन्नति होती है, रोग कष्ट संकट पीड़ा से मुक्ति मिलती है और हमेशा ही हर कार्य में बल प्रदान होता है। तो आपको कलावा जो लिया है आपने कच्चा सूत, उसमें भी थोड़ा सा आपको एक चुटकी हल्दी लगा देनी है। ठीक है जी, हल्दी सुप्ता के रूप में जानी जाती है और एकादशी के दिन तो इसका अद्भुत परिणाम मिलता है। तो आपको कलावा में हल्दी लगाकर उसमें लगा देनी है तीन गांठ। अपनी मनोकामना की आपको तीन गांठ लगा देनी है आंवला वृक्ष की जड़ में। अपनी मनोकामना कहकर कि हे श्री हरि विष्णु, हे महादेव, हे हरिहर, आज दिव्य एकादशी के दिन कलावा जो है उसमें अपनी मनोकामना की गांठ लगा रही हूँ और आपके दिव्य वृक्ष में समर्पित कर रही हूँ। ऐसी प्रार्थना करते हुए आप सभी को बांध कर जो है सुंदर स्वरूप में छोड़कर घर आ जाना है। गुरुजी कहते हैं मनचाहा विवाह, रोग कर्ज मुक्ति होगी, व्यापार फलता फूलता जाएगा और हमेशा परिवार में खुशियाँ बनी रहेगी। तो एक बार करके देखिएगा, आपको निश्चित ही इससे लाभ मिलेगा। महादेव श्री हरि विष्णु एकादशी तिथि के दिन अत्यंत प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। जो भी भक्त इस सरल से उपाय को कर लेता है वह जीवन में सब सुख स्वतः ही प्राप्त कर लेता है। देखिए जी, कोई पैसा समय तो लगना है नहीं, परंतु इस उपाय से लाभ अनंत आपको होने ही है। करके देखिएगा, महादेव खुशियों की झोली आपके जीवन में भरेंगे। यह बात हो गई हमारे प्रथम उपाय की। बढ़ते हैं दूसरे उपाय की तरफ। अभी तक अब आप सभी ने कमेंट्स में हर हर महादेव या ओम नमो भगवते वासुदेवाय नहीं लिख रखा है तो लिख दीजिए। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। यह उपाय अपने आप में अद्भुत है। जो भी कर देता है ना एकादशी व्रत के दिन, अपने भाग्य की रेखाओं को वह प्रबल कर लेता है। कैसे करें उपाय को ध्यान से सुने और समझे। आप सभी को तुलसी की ले लेनी है लकड़ी। गुरुजी कहते हैं इस उपाय को करने से श्री हरि विष्णु बहुत प्रसन्न होते हैं और गर्मी चरम सीमा पर है। ऐसे में उन्हें अगर यह सेवा कोई व्यक्ति दे देता है तो वह जीवन में अपने आप ही उन्नति की सीढ़ी चढ़ता है, उसे कुछ भी मांगने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो आप सभी को विशेष तौर पर तुलसी की लकड़ी को किसी भी पत्थर पर गंगा जल मिलाकर या साधारण सरल तरीके से जल मिलाकर घिस लेना है और यह जो है सुंदर स्वरूप में आपको प्राप्त हो गया हरी चंदन। नाम से ही स्पष्ट है, इस चंदन को तुलसी की लकड़ी को घिसकर जो हरी चंदन ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम श्री विष्णवे नमः कहते हुए चंदन का प्रयोग सुंदर सा तरीके से बनाकर अपनी मनोकामना कहकर श्रीहरि का श्रृंगार कर देता है ना एकादशी के दिन। आप देखेंगे कि आपको जीवन में स्वतः ही हर सुख मिल रहा है। तुलसी की लकड़ी का उपाय हो, तुलसी की मिट्टी हो, तुलसी का हर एक स्वरूप में दीपक हो, मेरे श्रीहरि को बहुत अधिक प्रिय है। जो भी भक्त कार्य कर लेता है वह अपने भाग्य की रेखाओं को स्वतः ही चमका देता है। तो आपको इन दो उपायों में से कोई एक उपाय चुन कर करना है। इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको एकादशी व्रत है और रविवार का दिन है तो पीपल वृक्ष की जड़ में किसी भी स्वरूप में नहीं जाना है। नहीं पीपल वृक्ष की रविवार के दिन पूजा की जाती है और नहीं जल चढ़ाया जाता है। दरिद्रता घर आती है, इस बात का ध्यान रखें। एकादशी व्रत है और रविवार का दिन है तो माँ तुलसी का निर्जल व्रत है। ऐसी स्थिति में तुलसी माँ में भी कोशिश करें आप सभी जल समर्पित ना करें और ना ही तुलसी की पत्तियां तोड़ें। इससे पहले चैनल पर मैंने दो वीडियो अपलोड की हैं जो कि एकादशी से संबंधित है, आप उन्हें ज़रूर से देख लीजिएगा। आप सभी को आवश्यक रूप से जितना संभव हो इस दिन दान करना है। उसमें सबसे पहले दीपक का दान। आप सभी जल नहीं चढ़ाएंगे, परंतु तुलसी माता में सुबह और शाम दीप दान जरूर से करेंगे। श्रीहरि विष्णु के समक्ष अगर तुलसी की सूखी लकड़ी को रुई में डुबोकर, घी में डुबोकर, रुई में लपेटकर अगर आप समर्पित कर देते हैं तो सहस्त्र दीपदान का इससे स्वतः ही फल प्राप्त हो जाता है। एकादशी के दिन यह महायज्ञ के समान माना जाता है। तो इस दीपदान को भी आप इस एकादशी के दिन कर सकते हैं। इच्छा पूर्ति का यह दीपक अपने आप में चमत्कार के स्वरूप में कहा गया है, जो कि हर एक सुख व्यक्ति को प्रदान कर देता है। तो हरी चंदन वाला उपाय करें या तुलसी दीपक वाला उपाय करें, इच्छा आपकी है। घर पर भी कर सकते हैं, मंदिर में भी कर सकते हैं, आपकी इच्छा शक्ति सामर्थ्य है। साथ ही प्रथम में बताए गए उपायों को भी आप कर सकते हैं। इस तरह से आपको यह कार्य करने हैं। पीले फूलों की माला पीले धागे में, या तो आप कनेर के फूल ले लीजिए या पीले कोई भी फूल लेकर आप सभी जो है किसी भी पीले धागे में बांधकर अगर पीले फूलों की माला अपनी मनोकामना कहकर श्री हरि विष्णु के गले में धारण करवा देते हैं, पीले फूलों से महादेव का श्रृंगार कर देते हैं ना, तो आपकी निश्चित ही मनोकामना पूर्ण हो जाती है। तो इन तीन उपायों में से कोई एक उपाय इस दिव्य एकादशी के दिन एक बार प्रैक्टिकल स्वरूप में करके देखिएगा, आपके जीवन में स्वतः ही सब सुख आपको प्रदान होगा और खुशियां बनी रहेंगी। उपाय चैनल वीडियो उपयोगी रहती हैं तो लाइक।